मैच जीतेंगे, कब जीतेंगे, इस बात का भरोसा जरूर है, लेकिन आपको पहले बता दें कि भारत ने टॉस जरूर जीत लिया है। भारत ने टॉस जीता है और टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया है। बहुत अहम टॉस ये हो सकता है, बहुत अहम फैसला, क्योंकि नई पिच पर यह मैच खेला जा रहा है। अब तक जितने भी पिच यूज किए गए हैं इस पूरे ट्राई सीरीज में, आपको याद दिला दें एक ही स्टेडियम में मैच खेला जा रहा है, प्रेमदासा स्टेडियम में, लेकिन इस फाइनल के लिए एक नई पिच चुनी गई है और टॉस जीतकर पहले भारत ने गेंदबाजी करने का फैसला लिया है। कपिल पाजी यहां मेरे साथ हैं। पाजी, कैसे देखते हैं इस डिसीजन को, और यह डिसीजन इसलिए क्योंकि टीम इंडिया का स्ट्रेंथ है चेस करने का, या फिर इसलिए कि Bangladesh कहीं फाइनल में प्रेशर में ना डाल दे?
देखो, दोनों चीज़ें हैं। एक तो थोड़ा ड्यू भी हो जाता है, ओस इतनी पड़ती है, उससे बॉल थोड़ा सा गीला हो जाता है, और आपकी हमारी जो गेंदबाजी है इतनी स्ट्रांग नहीं है, बल्लेबाजी स्ट्रांग है, तो ये टॉस जीत के अच्छा किया कि अपने गेंदबाजों को थोड़ा सा पकड़ के रखना, शायद आने वाले समय में बेहतर हो जाएंगे। जैसे वॉशिंगटन ने क्या खूबसूरत गेंदबाजी की है, उम्मीद नहीं करते थे कि कहाँ से लड़के आते हैं और कितना अच्छा खेल के जाते हैं, तो इसलिए अच्छा है टॉस जीते और शायद बैट्समैन बेहतर फॉर्म में है और चेज़ कर सकते हैं। अगर 170 भी बनाना है तो इन बल्लेबाजों को ज़्यादा मुश्किल नहीं है। और ये नहीं कह सकते कि Bangladesh के पास अच्छे गेंदबाज नहीं है, हैं, लेकिन क्या वो प्रेशर हैंडल कर पाएंगे?
जी हाँ, क्या वो प्रेशर हैंडल कर पाएंगे या नहीं, ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है। लेकिन बहुत अहम चीज आज के फाइनल में वो ये है कि पिच कैसी होगी। नए पिच पर हो रहा है, ब्रेट ली ने ये पिच रिपोर्ट पढ़ी है और उनके मुताबिक नई पिच पर घास की परत है, यानी कि थोड़ा बहुत कंडीशन सीमिंग जरूर हो सकता है। 180 से 190 रन अभी भी उनका, उनका मानना है कि बन सकते हैं, क्योंकि बॉल में आ, तेजी होगी, काफी अच्छा बॉल आएगा, लेकिन धीमी गेंद का इस्तेमाल अगर वो बेहतर तरीके से करें तो फिर वहां पर थोड़ा फ-, जरूर मदद मिलेगी किसी भी टीम के लिए। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि जिस टीम ने इस मैच में, इस पूरे टूर्नामेंट में बाद में बैटिंग करी है, जैसे कि आज इंडिया करेगी, उसको थोड़ी बहुत मदद जरूर मिलेगी, क्योंकि 6 में से 5 मैच चेस करने वाली टीम जीती है। स्टैटिस्टिक्स इतने बड़े फाइनल में, रेपुटेशन, आप कभी नहीं हारे हैं मैच Bangladesh से, ये सब फैक्टर करते हैं जब कप्तान टॉस करने जाता है।
देखिए, जब आप फाइनल खेलते हैं तो हर टीम यही चाहती है कि टॉस जीतो और बल्लेबाजी करो, दूसरी टीम के ऊपर प्रेशर डालो। लेकिन यहाँ पर माइंडसेट चेंज हो चुका है और क्रिकेट जितनी भी देखने को मिली है तो उनको लगता है कि चेस करना बेहतर है, इसीलिए कि हमारी गेंदबाजी और बल्लेबाजी में अगर तुलना की जाए तो बल्लेबाजी बहुत ऊपर है और गेंदबाजी काफ़ी नीचे है, तो उसको मद्देनज़र रखते हुए शायद ये सही निर्णय है।
लेकिन एक बात यहां पर, इस विकेट पे थोड़ा बहुत घास जरूर है, लेकिन हमारे सीमर्स ने बहुत अच्छा खासा प्रदर्शन नहीं किया है। भले ही शार्दुल ठाकुर ने विकेट लिए हों, लेकिन वो बहुत ज्यादा इफेक्टिव नहीं रहे। जयदेव उनादकट 2 मैच खेले, उसके बाद उनको बाहर बिठाना पड़ा। मोहम्मद सिराज जो आए, उन्होंने भी बहुत ज्यादा कमाल नहीं किया। और वही हम बात करें विजय शंकर की, तो उनका भी बहुत बेहतरीन प्रदर्शन नहीं है।
ठीक ठाक प्रदर्शन है, तो वहां पर प्रेशर क्योंकि सामने तमीम इकबाल।
और अगर आप देखें तो जितने भी आपने नाम लिए, एक्सपीरियंस की कमी है। ऐसा कोई नहीं कि ये गेंदबाजी नहीं है, शायद यही गेंदबाज आने वाले एक साल के बाद बहुत बड़े गेंदबाज बन सकते हैं, लेकिन जब एक्सपीरियंस नहीं होता तो वहाँ पर थोड़ी सी खलल हो सकती है, मुश्किल हो सकती है गेंदबाजों के, क्योंकि टी ट्वेंटी ऐसी खेल है, आज भी अगर कहा जाए कोई भी टीम जीत सकती है। हाँ, ऑन पेपर रिकॉर्ड अच्छा है, बेहतर खेले हुए हैं और बेहतर टीम है, लेकिन क्या आखिर के ओवर में 12 रन या 14 रन बनाने हो तो कोई टीम भी बना सकती है, ऐसा नहीं कि नहीं बन सकता। तो टी ट्वेंटी जितना छोटा मैच होता जाता है वहाँ पर Bangladesh थोड़ी सी हावी हो जाती है, बड़े मैच में कमबैक करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए मैं कहूँगा कि इंडियन टीम फेवरेट है, लेकिन कभी भी उनको आसान नहीं लेना चाहिए।
इंडियन टीम फेवरेट जरूर है इस पूरे मैच में। अगर हम आपको प्लेइंग 11 दिखाएं तो विजय शंकर, जयदेव उनादकट, शार्दुल ठाकुर, युजवेंद्र चहल और वॉशिंगटन सुंदर, ये है टीम इंडिया का बॉलिंग अटैक। बैटिंग अटैक में कोई भी बदलाव नहीं है। केएल राहुल ने अपनी जगह बरकरार रखी है। मनीष पांडे, दिनेश कार्तिक, सुरेश रैना, शिखर धवन और रोहित शर्मा कप्तान। यानी कि पिछले मैच से टीम इंडिया में सिर्फ एक ही बदलाव, जयदेव उनादकट आए हैं मोहम्मद सिराज की जगह पर। पर पाजी, सवाल मेरा यह है कि जयदेव उनादकट वापस आए हुए हैं, आपका सीम अटैक अच्छा है, पिच पर थोड़ी बहुत घास है, क्या अब भी आप वॉशिंगटन सुंदर से नया बॉल डलवाएंगे? क्योंकि जब भी उन्होंने डाला है बेहतरीन डाला है।
ये सब देखना है कि आपने कितना टोटल बढ़ा दिया है, क्या अभी भी उनका माइंडसेट है, अगर वो 190 के करीब हो जाते हैं तो आप दे सकते हैं, लेकिन शुरू में अगर देते हुए ये भी होता है कि पहले दो ओवर में कहीं 25-30 रन चले गए, जैसे पहले मैच हम हारे थे श्रीलंका के विरुद्ध, तो ऐसा माहौल नहीं होना चाहिए। आपको समय का इंतज़ार करना है और आप उनकी बल्लेबाजी देखकर आपको अनुमान हो जाएगा कि क्या सही चीज़ें हैं। मुझे अभी भी लगता है गेंदबाजी में थोड़ी सी कमी है, लेकिन वॉशिंगटन ने बहुत इम्प्रेस किया सबको, बहुत बढ़िया गेंदबाज हैं और शायद उनकी फेयरनेस उनमें नहीं नज़र आता।
ये है ABP News आपको रखे आगे।